नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। समूचे देश के साथ साथ बिहार में कोरोना की स्थिति खराब होती जा रही है। महीनों बाद आज मामलों ने 1000 के आंकड़े को पार कर लिया है। इसी क्रम में विभाग की तरफ से बीते दिन के पिछले 24 घंटे में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार बिहार में कुल मिलाकर 1080 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या दो लाख सत्तर हजार तीन सौ बिरानवे पर पहुँच गई है। वहीं सबसे ज़्यादा प्रभावित टॉप तीन जिलों की बात करें तो राजधानी पटना में 446 मामले, भागलपुर में इकसठ और जहानाबाद में चौवन मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही अगर हम बीते दिन के पिछले 24 घंटों में ठीक हुए मरीजों की बात करें तो कुल मिलाकर दो सौ सड़सठ मरीज ठीक हुए हैं, जिसके बाद ठीक होने वाले मरीजों की संख्या बढ़कर दो लाख तिरसठ हज़ार आठ सौ उनचास पर पहुंच गई है। जिसके बाद बिहार में वर्तमान समय में रिकवरी दर की बात करें तो यह दर संतानवे दशमलव पाँच आठ प्रतिशत पर पहुंच गई है। इसके साथ ही बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या चार हज़ार नौ सौ चौवन पर पहुंच गई है। ज्ञात हो जारी किए गए आंकड़े दो करोड़ इकतालीस लाख दस हज़ार तीन सौ पच्चीस सैंपल की जांच के बाद जारी किए गए हैं। वहीं बीते दिन के पिछले 24 घंटे में इक्यासी हज़ार तीन सौ चौदह सैंपल की जांच की गई है। हालांकि इस बीमारी के कारण अब तक कई लोगों ने भी अपनी जान गंवाई है। जान गंवाने वालों की संख्या देश में तो लाखों पहुंच गई है। वहीं बिहार की बात करें तो कुल मामले पंद्रह सौ अट्ठासी पर पहुंच गए हैं। वहीं अब अगर हम जिलेवार कोरोना प्रभावित की संख्या बात करें तो अररिया बारह, अरवल आठ, औरंगाबाद इक्कीस, बांका पाँच, बेगूसराय पाँच, भागलपुर इकसठ, भोजपुर नौ, बक्सर बारह, दरभंगा सत्ताईस, गया इकतालीस, गोपालगंज दस, जमुई दस, जहानाबाद चौवन, कैमूर चार, कटिहार छः, खगड़िया दो, किशनगंज चौदह, लखीसराय दो, मधेपुरा सात, मधुबनी नौ, मुंगेर अट्ठारह, मुजफ्फरपुर साठ, नालंदा बीस, नवादा तेरह, पटना चार सौ छियासी, पूर्णिया सोलह, रोहतास तेईस, सहरसा नौ, समस्तीपुर सात, सारण ग्यारह, शेखपुरा चौदह, सीतामढ़ी छः, सिवान ग्यारह, सुपौल सात, वैशाली सत्रह, वेस्ट चंपारण में अठारह मामलों की पुष्टि हुई है। इसके इसके साथ ही बाकी ऐसे सात संक्रमित हैं जो कि दूसरे राज्य के हैं, लेकिन इनका सैंपल बिहार के ही अलग अलग जिलों के में कलेक्ट किया गया है। कोरोना के मामलों में बेशक बढ़त देखने को मिल रही है, एहतियाती कदम उठाए जाने की सख्त ज़रूरत है। हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार में नए सिरे से टेस्टिंग को बढ़ाने का आदेश जारी किया है। साथ ही सभी लोगों में एहतियाती कदम उठाने की भी अपील की है। ध्यान रहे, टीका लेने से आप कोरोना से बच सकते हैं, कोरोना से ठीक नहीं हो सकते हैं, इसलिए मास्क ज़रूर पहनें, दो गज की दूरी का भी पालन ज़रूर करें, जिससे कि आप भी सुरक्षित रहें और आपके आसपास के लोग भी। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।